Hello boys and girls, welcome to my YouTube channel Real Experience by Nikhil. ये वीडियो के अंदर मैं टॉपिक एक्सप्लेन करूंगा कि बाय चांस अगर आपका लैपटॉप खराब हो जाए, अभी आपने नया ही लिया है तो क्या करें। देखो, मैंने जून के महीने में नया लैपटॉप लिया था एचपी का, वो मुझे मिला था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स के करीब, अप्रॉक्सीमेटली सवा लाख अगर हम पचास से मल्टीप्लाई करें। उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन थी one T B S S D, hard disk नहीं एस एस डी, जो आजकल नहीं चलती है, फास्ट होती है। और आई सेवन प्रोसेसर था उसके अंदर, सिक्सटीन जी बी रैम थी और टच था, एचपी का टच लैपटॉप, वो मैंने लिया था जेबी हाईफाई से। ये देखो, पैक कर दिया मैंने दोबारा। क्यों हुआ क्या कि कुछ दिनों से मैं फील कर रहा था जो मेरे लैपटॉप का लेफ्ट स्पीकर है, अगर उसका वॉल्यूम मैं मोर देन थर्टी सिक्स करता हूं तो उसमें ना आवाज आनी शुरू हो जाती है ट्र ऐसे। तो मैंने एचपी वालों को कॉल किया, कस्टमर केयर को फोन किया, उन्होंने अपना एक कस्टमर सपोर्ट वाला बंदा दिया। वो बंदा जो था वो इंडिया से ही था। मतलब मैंने ये देखा कि अगर हम कस्टमर केयर के ऊपर कॉल करते हैं तो जो कॉल जाती है ना वो इंडिया में जाती है। मैंने उससे पूछा, बैंगलोर से था वो। पर जैसा कि उनका काम था कि उन्हें पूरा चेक करना पड़ता है, घर में बैठकर थोड़ी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो वो सॉल्व कर देते हैं। सही बात भी है, ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो कस्टमर का इधर उधर जाने में। पर नहीं हुआ। फिर उसके बाद मैं गया जी जेबी हाईफाई, जहां से लिया था। और जेबी हाईफाई वालों को मैंने कहा कि भाई ये ऐसी प्रॉब्लम है, उसको दिखाई। और जब आप जेबी हाईफाई से कोई चीज़ लेते हो ना, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में मैंने ये देखा है कि मैंने जो अपनी ये लैपटॉप लिया था वो सिटी से लिया था, लेकिन उसने मुझे कहा कि अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो नियर बाय जो स्टोर है ना जेबी हाईफाई का, वहां पर जाकर आप एक्सचेंज या कुछ भी करवा सकते हो। ऐसा नहीं है कि उसी दुकान से लिया और उसी दुकान से ही आपने चेंज करवाना है। कुछ दुकानों के ऊपर, कुछ दुकानों क्या था, दुकान इन द सेंस क्या नाम है उसका, जेबी हाईफाई, ये जो शॉप्स बनी हुई है ना इलेक्ट्रॉनिक्स, उन दुकानों के ऊपर आप कर सकते हो एक्सचेंज, कोई दिक्कत नहीं है। तो जेबी हाईफाई के पास जब मैं गया एक्सचेंज करवाने के लिए, उसने चेक किया कि भाई ये है, मुझे, मैंने कहा कि मुझे यही लैपटॉप चाहिए क्योंकि मेरे काम के अकॉर्डिंग ये कॉन्फ़िगरेशन बिल्कुल अच्छी थी। तो उसने मुझे कहा कि ये लैपटॉप तो नहीं है, तो आप ऐसा करो, आपके पास दो ऑप्शन है, या तो एक नया लैपटॉप ले लो या इसको हम चेंज कर देते हैं, बिल्कुल ही मतलब रिफंड कर देते हैं आपके पूरे के पूरे पैसे वापस। क्योंकि एचपी वालों की ना कुछ लैपटॉप्स के ऊपर क्या नाम है, वो पॉलिसी होती है। पॉलिसी क्या है कि अगर दो तीन महीने में या छः महीने में, मेरे वाले में छः महीने में अगर ख़राब हो जाता है, अगर आप चेंज करना चाहते हो, पूरा का पूरा पैसा आपको वापस मिल जाएगा। खुद हिसाब लगाओ, पच्चीस सौ डॉलर अगर मैं तीन महीने यूज़ कर लूँ या चार महीने यूज़ कर लूँ या छवें महीने में अगर मैंने चेंज करना है तो भी वो वापस कर लेंगे। ठीक है? ऐसा बाकी शॉप्स के ऊपर भी फैसिलिटी होती है, उसको हम कहते हैं चेंज ऑफ माइंड। अगर मान लीजिए कोई चीज़ आपने ली, कल परसों मैं गया था हाब एंड नॉर्मन, वहाँ से टोस्टर लिया था, वो छोटा आ गया था, ठीक है? तो वो हमने लिया था I think दस पंद्रह दिन पहले, पर उसी टाइम पीरियड के अंदर अंदर हम वहाँ पर गए, हमने यूज़ नहीं किया था उसको, और हमने उनको कहा कि भाई मुझे बड़ा चाहिए, बड़ा टोस्टर चाहिए, ठीक है ना? तो उन्होंने चेंज कर दिया और मुझसे पूछा कि आपका रीज़न क्या है। अब ये थोड़ा कहूँगा मैं रीज़न कि सही नहीं चल रहा, ख़राब हो गया, ये हो गया, ना, सच बोलो, वो आपको बताएंगे कि इसकी क्या पॉलिसी है। सभी केसेस में नहीं है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में होता है कि आप चेंज ऑफ माइंड की पॉलिसी होती है कि अगर आपका मन बदल जाए कि मुझे नहीं लेना है तो आप वो उनको वापस कर सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो उन्होंने चेंज ऑफ माइंड की पॉलिसी अप्लाई की वहाँ पर, तो उससे मैंने जो छोटे वाला था वो वापस कर दिया और then after हमने बड़े वाला ले लिया टोस्टर। तो अब क्या हुआ कि एचपी वालों ने अब कंक्लूजन निकाला, वो कस्टमर सपोर्ट वाला जो बंदा था उसने कहा कि भाई वाकई आपका ये टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है सॉफ्टवेयर की, ये हार्डवेयर प्रॉब्लम है, हमारा आपको एक और कॉल आएगी दूसरी एम्प्लॉय से, वो आपको बताएंगे कि क्या प्रोसीजर है, आप हमारे एचपी का जो कस्टमर सपोर्ट ऑफिस है वहाँ पर अपना पार्सल भेजो, हम आपको कोरियर वालों का कंटेक्ट नंबर देंगे। फिर उनकी कॉल मुझे आई तो मैंने उससे बात की, समझा, उसने उस एम्प्लॉय ने मेरे ईमेल आईडी के ऊपर वो फॉर्म्स वगैरह भेजे। उस फॉर्म में क्या था, एक तो था जिस एड्रेस के ऊपर भेजना है, मतलब उनका जैसे लगा होता ना, मैं अभी आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये देखो, ये नीचे मेरा एड्रेस है, इसलिए मैंने हाथ रख लिया यहाँ पे। ये वाला उन्होंने मुझे भेजा कार्ड, ठीक है, और ये भी भेजा, ये दो आए हैं पेज, ठीक है, एक मेरे पास रहेगा रसीद और एक जो ड्राइवर आएगा उसके पास। ये डेट टाइम ऑफ कलेक्शन लिखना पड़ेगा, ड्राइवर के सिग्नेचर करवाने पड़ेंगे। उसने कहा कि आप इसको अच्छे से पैक कर दो, मैंने वो पैक कर दिया, लेकिन एक प्रॉब्लम पता क्या होगी, मेरा मेमोरी कार्ड जो छोटे वाला, मैं वीडियो बनाने लगा था ये वाली, इस कैमरे से मैं वीडियो बनाने लगा था, और जैक कहाँ गया, ये जैक में मेमोरी कार्ड पड़ता है, ठीक है। मैंने पैक तो कर दिया, मेरा मेमोरी कार्ड जो छोटा माइक्रो वाला वो बीच में चला गया, मुझे फिर दोबारा खोलना पड़ेगा।
बड़े अच्छे से पैक किया था, फिर उतना ही मेहनत लगानी पड़ेगी। ये बबल रैप आपको लेके आना पड़ेगा, ठीक है। उन्होंने मुझे कहा था कि बबल रैप में इसको पैक करके भेजो, ये मेरा खर्चा है। 1.4 डॉलर्स का है सिर्फ, पर आपको लेना तो पड़ेगा ना। तो ये लैपटॉप है जी, कहाँ है मेमोरी कार्ड? अरे यार ये रहा, ये मेमोरी कार्ड साथ में चला जाता है। ये गलतियां आपने नहीं करनी है। एक बार दोबारा मैंने पैक कर दिया है, ये तीसरी बार है। कहते हैं पंजाबी में कहावत है, काली दे अग्गे टोए। मैंने पहले क्या किया, एचपी का मेरा लैपटॉप है ना, तो मैंने गलती से ये प्रिंटर वाला है ना, इसमें पैक कर दिया। ये देखो मैंने लगाया भी हुआ। पहले इसको मैंने पैक किया अच्छे से, फिर उसके बाद मुझे पता लगा यार ये तो प्रिंटर है। जल्दबाजी में काम करने का ना यही तरीका होता है। ये मेरा तीसरी बार है, तीसरी बार। ध्यान काम में है क्योंकि मेरी क्लासेस भी चल रही हैं अभी, तो उसकी वजह से थोड़ा सा मुश्किल आ रही है। तो गाइस वीडियो बनाने का पर्पस यही है, अगर आप यहाँ पर आते हो निश्चिंत रहो, कोई परेशानी आती है, पैसा देने के लिए पूरा तैयार आपका। मैंने ये चीज़ इंडिया में नहीं देखी, जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है, अगर मैं कोई चीज़ लेता हूँ वो रिपेयर के लिए देते हैं। अब मैं ये लैपटॉप क्यों नहीं बदलना चाहता, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि वो रिफंड दे रहा था मुझे, और ये कह रहा था कि इसके पास नेड़े तेड़े वाला जो लैपटॉप है वो ले लो, जो आपके पैसे हैं वो भी आपके वापस कर दूंगा मैं या रिफंड कर दूंगा, लेकिन मैंने यही लैपटॉप को ठीक क्यों करवाने के लिए भेज रहा हूं। देखो पहली बात तो ये कि मुझे इस प्राइस में ना ये सारे फीचर्स नहीं मिल रहे हैं। मैंने उनके स्टोर में देखा 22 और 2300 में मुझे लैपटॉप मिल रहा है, बल्कि वो 200 वापस भी दे रहे हैं मुझे, क्योंकि मेरा 2500 है तकरीबन, 2449 का पता नहीं 2500 लगा के चलो। लेकिन 2300 खर्चने के बाद भी जो मुझे एसएसडी मिल रही है ना, वो मिल रही है 512, पूरा का पूरा अलग हाफ प्राइस। और उसमें जो कॉन्फ़िगरेशन है वो भी थोड़ी कम मिल रही है। आई सेवन मुझे लगता है नहीं मिल रहा, आई फाइव मिल रहा है। कहने का मतलब यह है कि पैसा मैं खर्च रहा हूं, मुझे चीज भी नहीं मिल रही है, टच मिल रहा है, लेकिन मुझे इन पैसों में जो मैंने खर्च किए हैं उसमें वो कॉन्फ़िगरेशन नहीं मिल रही है। इससे आपको क्या सीखने को मिलता है कि अगर ऑफर लगी हो तो ले लो, पता नहीं इंतजार मत करो कि कम होगा ज्यादा होगा। मैंने ये ऑफर ली थी उस टाइम के ऊपर, आप यकीन नहीं करोगे, ये मैंने जून के महीने में लिया है लैपटॉप, और जुलाई के महीने में ये लैपटॉप सेल हो गया सारा। किसी भी स्टोर पे नहीं है, एक स्टोर पे है, वो डिस्प्ले लगाया हुआ है। अब जहां से मैंने लिया था रंडल मॉल से सिटी में, और वहां पर एक डिस्प्ले लगा हुआ था, सिर्फ एक ही लैपटॉप रह गया था ये वाला बस।
तो पूरा आपको मिलेगा यहाँ पर। मैंने इंश्योरेंस भी करा के रख ली है, क्योंकि महंगा लैपटॉप है, बच्चे वगैरह अगर घर पे हैं या आपसे टूट जाए, मतलब ख़राब हो जाए या चोरी हो जाए, उसकी इंश्योरेंस अलग से लेनी पड़ती है। ठीक होगी ना बात? मैंने वो डिवाइस इंश्योरेंस साथ में वो पूछेंगे कि आप लेना चाहते हो कि नहीं, मैंने वो ले रखी है, अब टेंशन कोई नहीं। वो तीन साल तक वैलिड होती है, पता नहीं तीन साल तक, यस तीन या चार साल तक वैलिड होती है। उस चार साल के दौरान मैं फिक्स हूँ, सिर्फ तीन सौ डॉलर देना पड़ता है और आपकी इंश्योर हो जाता है पूरा जो आप प्रोडक्ट खरीदते हो। ये वीडियो से मैं उन लोगों को इंफॉर्मेशन ये देना चाहता हूं कि अगर आप यहां पर कोई भी चीज लेते हैं, change of change of mind की अगर पॉलिसी वहां पर है तो आप पर्टिकुलर पीरियड के अंदर उसको चेंज कर सकते हो। इवन के लैपटॉप मैक का हो, चाहे मोबाइल फोन हो, कुछ भी, पूरे पैसे वापस। अगर आपको चलाने में इतनी फैसिलिटी दे रखी है ना यहाँ पर, मतलब आप चला के चेक करो, नया प्रोडक्ट चला के चेक करने के लिए दे रहे हैं आपको। वैसे कितने लोग वापस करते होंगे, सौ में से दस, नब्बे तो बंदे ले ही लेते हैं। तो मैंने ये लैपटॉप तैयार कर दिया है। अब मेरे पास एक दूसरा लैपटॉप भी है, वो भी एचपी का है, वो तिवारी भाई का है। ये आई थ्री है मेरे पास, ये दूसरा लैपटॉप अवेलेबल है वैसे, ये तिवारी भाई का है। ये भी लैपटॉप है मेरे पास, ये डेल का है, ये दस बारह साल पुराना है, अभी तक साथ दे रहा है मुझे। ये जो डेल का लैपटॉप है ना, ये मुझे याद है कि मैं जब ग्रेजुएशन में हुआ करता था, ग्रेजुएशन में, ये नहीं ग्रेजुएशन नहीं, मास्टर में हुआ करता था, 2009-10 की बात है ये। उस टाइम के ऊपर मैंने ये लैपटॉप लिया था। आई थिंक ग्रेजुएशन या आ, मास्टर, दोनों में से एक मेरे को दिमाग से निकल गया। मतलब इस लैपटॉप को 10 से 12 साल हो गए हैं। हालांकि इसका मैं कम यूज करता हूं, लेकिन फिर भी वीडियो रेंडर करने के लिए या मीटिंग करने के लिए सही है। थोड़ा सा स्लो है प्रोसेसर क्योंकि हार्ड डिस्क लगी हुई है, अब तो एसएसडी चलती है, प्रोसेसर आई फाइव है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा स्लो है, लेकिन एनीवेज काम आ जाता है। तो ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी? अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन हो, कुछ पूछना हो, तो जल्दी से जल्दी पूछो, कमेंट करो, फिर हम उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए।